हैलो दोस्तों कैसे हैं आप लोग आई होप आप लोग बहुत ही अच्छे हूँ गे दोस्तों अप शाभी को अमारे यूट्यू चैनल में बहुत बहुत स्वागत हैं तो दोस्तों अभी सुबहकरका टाइम और घरी में बजगे हैं साथ और सुबह का टाइम है तो फ्रेंज आज मैं सेह से रिलेटेड कुछ टॉपिक पे बात करूंगी तो आप लोग को मैं इस वीडियो में देखने को मिलेगा तो आप लोग वीडियो को कंटिनीव रखी कर वीडियो को फुलाज करेगा ऐसे तो जादातर रेस्पी का ब्लोग में सेयर करती हूं आप लोग के साथ ऐसे कोई भी चीज में बनाए उसका रेस्पी में बनाकर आप लोग को दिखाती हूं कि ऐसे मैं बनाती हूं आप लोग कैसे बनाते हैं बट आज मैं अलग बताऊंगे आप लोग को कुछ सेहसे रिलेटे तो इस वीडियो में आप लोग को जनकारी मिलेगी तो वीडियो में बढ़ते हैं आगे और वीडियो को वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किये हैं तो अभी कभी कर लीजिएगा ताकि मेरे से रिलेटर हर वीडियो आप तक ज बिल्कुल मत भूलेगा और हां लाइक करने में कंजूसी बिल्कुल मत करिएगा लाइक करके ही जाएगा तो चलिए छोटा सा वीडियो बनाओंगी तो आप लोग बने रहे और मैं दिखाते हैं आप लोग को तो दोस्तों आप लोग देख सकते हैं यहां पर जो है सचाने और गूर की में बात कर रहे थी इसी टॉपिक पर मैं आज बात करूंगे आप लोग को तो आप लोग यहां पर इस तरह से देख सकते हैं थोरा सा गूर का टुकर है और इस तरह से चने है तो चलिए मैं इसे चलती हूँ खार लेती हूँ और मैं कीचेन में अभी थी और रोस्त चनी जो है ऐसे अंगूर यहां आप लोग देख सकते हैं पर अंगूर रहें और इसे जैसे होता है जैसे थोड़े साइंगूर जार सके वाद किसी कपड़े में बांध कर रख देने से पूरा उठाँ जाता है उसके वाद से उसके वाद खाने से सहत के लिए बहुत ही करके मुझे जरूर बताईगा और मुझे तो बहुत ही अच्छा लगता है चनी और गुर जादा तर आप लोग को पता होगा मोटापे का जो लोग सिकार है वो सुभर सुभर चनी और गुर खा सकते हैं तो उनका जो है इस वेट कंट्रोल में आज आ सकता है आता है तो जहां मुझे पता है और आप लोग को पता है तो आप लोग को भी यह सब पता है और आप लोग भी मुझे बता सकते हैं तो चलिए फिरेंस मैं चलती हूं चनी और बूर खाने और अभी में खाना भी नहीं बनाओंगी बनाई हूं बनाओंगी तो बाकी में नहाद वाले थी आप लोग देख सकते हैं और मेरा बाल भी सुख गया है क्योंकि दोस्तों बाल मैं खोल कर ही रखी थी और सुख जाता है तभी मैं बानती हूँ नहीं तो इसमेल आने लगता है तो इस वज़से तो चलिए आप लोग बने रहे हैं मैं मिलती हूँ बस थोरी तेर में विडियो को चुरण कहीं भी मत्जाइगा और विडियो को कंट्यू नहीं रखेगा तो इस तो दोस्तों आप लोग ने देखा इस तरह से चरनी और गूर में खाली हूँ और अब मैं बनाओंगी खाना और खानी में क्या बनाओंगी तो चीच मैं आप ल तो प्रेंज कMusic σेटे आपटीमेतल यहां धिकाला हुआ है ध्यूड़ा उफची को प्रेंपलें लाएं इस जड़ा और शर्वान के लिधा सरी है मेर्यां बना है और वाकि गूर वाली खीर में बनाएं तो आप लोग देख सकते हैं यहां पर गूर वाली खीर भी बन चुका है तो इस तरह से आज का खाना बना है तो आप लोग देख सकते हैं आज का खाना में वस यही है तो फ्रेंज इस तरह से कुछ हमारा आज का टॉपिक था तो आप लोग को कैसा लगा आप लोग कमेंट करके मुझे बता सकते हैं और हां मैं बताई और जो मैं आप लोग के साथ सेयर की चैनी और गूर खाना सेहत के लिए कितना लगदाया कि आंकरी चैनी खाये तो और ही सेहत में और ही अच्छा रहता है सेहत के लिए तो आप लोग को एक ऐसा लगा वीडियो छोटा सा वीडियो प्यारा सा वीडियो आप लोग कमेंड करके मुझे बता सकते हैं और चलिए आई हो पे छोटा सा वीडियो आप लोग को जरूरी पसंद आया हुआ तो चलिए मैं मिलूंगी नेक्स्ट वीडियो में और फिलाल इस वीडियो के यही पे रहने देती हो और जाते जाते इक लाइक करके होँगा लाइक करने में कंजुसी बिल्कुल मत करेगा, तो चलिए मैं चलती हूँच जाने और गूर खा लेती हूँ और उसके बाद ही खाना बनाऊंगी और खाऊंगी तो वस आप लोग बने रहें और मैं आज क्या वीडियो यहीं पर इंड करती हूं तो चलिए दोश्तों बाम बाई और टेक क्या राप्सरी को तो चलिए आप लोग बने रहें